समस्तीपुर जिले के लीची कारोबारियों के लिए बड़ी खबर है। पहली बार रेलवे ने समस्तीपुर स्टेशन से लीची लोडिंग की व्यवस्था शुरू की है, जिससे अब समस्तीपुर व इसके आसपास के लीची किसान व इससे जुड़े व्यवसायियों के लिए अब लीची का बाजार काफी बड़ा हो गया। दरअसल समस्तीपुर रेल डिवीजन के वाणिज्य विभाग ने व्यापारियों को बेहतर सुविधा प्रदान करते हुए समस्तीपुर स्टेशन से पहली बार लीची लोडिंग शुरू की है। गाड़ी संख्या ग्यारह हजार बासठ जयनगर लोकमान्य तिलक टर्मिनल पवन एक्सप्रेस के जरिए SLR कोच में विशेष सुविधा के साथ लीची उत्पादकों का लीची लोडिंग किया गया। रेलवे ने अपने इस ऐतिहासिक पल को खास बनाते हुए बुकिंग कार्यालय को खास तरीके से सजाकर इसकी शुरुआत की। वहीं पहली बार सस्ती व बेहतर सुविधा मिलने से लीची कारोबारी भी खासे उत्साहित दिखे। मौके पर लीची कारोबारियों ने कहा कि वो बीते 10-15 वर्षों से इस कारोबार से जुड़े हैं। रेलवे के इस सुविधा के बाद उन्हें काफी लाभ मिलेगा। बता दें, समस्तीपुर जिले के आसपास का क्षेत्र जिसे लीची का साम्राज्य भी कहा जाता है, यहाँ शाही लीची की पैदावार खूब होती है। इन लीचियों का स्वाद पूरे देश में उपजाई गई सभी लीचियों से बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। इससे जुड़े कारोबारियों और किसानों को इसे बाहर बेचने के लिए बेहतर जरिया के अभाव में बाजार सीमित और महंगा था। बहरहाल डिवीजन के इस शुरुआत से यहाँ के लीची किसान और कारोबारियों की आजीविका का बड़ा जरिया मिला है। साथ ही इस डिवीजन को भी लाखों रेल राजस्व की वृद्धि होगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो अहमदाबाद साउथ के साथ साथ अब मुंबईवासी भी समस्तीपुर के लीची का स्वाद आसानी से चख सकेंगे।